क्या फिनलैंड एक nordic country है, denmark नॉर्डिक country है या फिर SCANDINAVIAN country? Faroe island कहाँ पे है और कौन से देश का पार्ट है? ये बहुत सारे क्वेश्चन हमारे दिमाग में आते रहते हैं जिनका आंसर हमें पता नहीं होता है, पता भी होता है तो कन्फ्यूजन करता है। चलिए सारे कन्फ्यूजन को हम आज दूर करते हैं। मैं हूं अरुण कुमार उर्फ टीटू और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं t2classes में। आज का हमारी टॉपिक है Scandinavian countries and Nordic countries, कौन कौन से देश हैं, ये सारा कन्फ्यूजन हम दूर करने वाले हैं। इन दोनों देशों में अंतर क्या है। चलिए शुरू करते हैं स्कैंडिनेवियन और नॉर्डिक कंट्रीज। तो देखिए ये आपको जो मैप दिख रहा है ये यूरोप का उत्तरी मैप है और यूरोप के उत्तरी मैप में ही हम आज कुछ देशों के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा या उम्मीद करता हूं कि आपके आसपास में या हाथ में कोई एटलस है या ग्लोब है जिसमें देखकर आप मेरे साथ ये वर्ल्ड ज्योग्राफी की मैप सीरीज पढ़ रहे हैं। तो देखिए ये है हमारा ग्लोब और ग्लोब पे हम आ गए हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा है यूरोप और यूरोप के बिल्कुल नॉर्थ पोल के बाद, नॉर्थ पोल के पास की तरफ या उत्तरी यूरोप में हम इन देशों के बारे में चर्चा करने वाले हैं। हालांकि ये वाला जो देश आपको दिख रहा है ये ये है तो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का हिस्सा, लेकिन ये denmark की टेरिटरी है, इसको हम बोलते हैं ग्रीनलैंड। इसकी चर्चा भी आज हम करेंगे। तो देखिए यहाँ पे आपको दिखेगा एक बाल्टिक सागर, यह बाल्टिक सागर आपको दिख रहा है। इस बाल्टिक सागर के साइड में आपको यहाँ पे दिख रहा है ऊपर की तरफ एक पेनिनसुला दिख रहा है, पेनिनसुला जो कि तीन तरफ से समुद्र से या पानी से घिरा हो। तो देखिए इधर ऊपर की तरफ आपको दिखेगा नॉर्वेजियन सी, नीचे दिखेगा नॉर्थ सी, नॉर्थ सी, और यहाँ पे आपको <clears throat> किटा कैटलैंड भी मिलेगा, कैटलैंड सागर मिलेगा यहाँ पे। यहाँ पे आपको डेनिश स्ट्रेट मिलेगी और इधर मिलेगा आपको बाल्टिक सी और यहाँ मिलेगा गल्फ ऑफ बोथनिया। तो इस तरह से ये जो है तीन तरफ से अगर समुद्र से घिरा हुआ है तो ये हमारा एक बन जाएगा पेनिनसुला। इस पेनिनसुला को हम बोलते हैं SCANDINAVIAN peninsula, SCANDINAVIAN peninsula. इसमें दो देश आते हैं, एक है norway, यहाँ पे आपको दिख रहा है norway जिसकी कैपिटल ओस्लो है, और दूसरा आपको दिख रहा है स्वीडन जिसकी कैपिटल है हमारी स्टॉकहोम। यहाँ पे भी देखिए आपको एक पेनिनसुला नजर आएगा, ये जगह भी तीन तरफ से पानी से घिरी हुई है, ठीक है, तीन तरफ से पानी से घिरी हुई है। इधर नॉर्थ सी है और इधर हमारा ये बाल्टिक सी है और ऊपर हमारा क्या है, इसका ग्रैक सी है, इसका ग्रैक स्ट्रेट है, ठीक है जी। तो ये जगह भी तीन तरफ से जब पानी से घिरी हुई है तो ये भी एक पेनिनसुला होगा। तो इस पेनिनसुला का नाम है jutland, jutland peninsula. ये यहाँ तक जो आपको हिस्सा दिख रहा है jutland peninsula है और jutland peninsula में दो देश आते हैं, कौन कौन से? देखिए एक तो आपको पूरे का पूरा denmark मिलेगा जिसकी कैपिटल है कोपेनहेगन। कोप आपने नाम सुना होगा, कोप, कोप जहाँ पे बहुत ही पर्यावरण से रिलेटेड अधिवेशन होते रहते हैं, तो denmark मिलेगा। और ये जर्मनी का कुछ हिस्सा भी jutland के अंतर्गत आता है। तो मैंने यहाँ यहाँ आपको दो पेनिनसुला दिखाए और इधर आपको यहाँ पे दिख रहे हैं तीन देश, इस्टोनिया, लताविया और लिथुआनिया। ये तीनों बाल्टिक देश हैं जिनके बारे में हम पिछली वीडियो में चर्चा कर चुके हैं, वो जाके आप देख सकते हैं, नीचे हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा। तो आज हम जो चर्चा करने वाले हैं वो किन पांच देशों के आसपास करने वाले हैं। देखिए norway, ये norway है जिसका कि तट बहुत ज़्यादा कटा छटा आपको ऐसे मिलेगा, क्यों मिलेगा ये हम अपने फिजिकल ज्योग्राफी में पढ़ेंगे, क्योंकि यहाँ पे बर्फ़ बहुत ज़्यादा पड़ती है, बर्फ़ जब पिघलती है तो कुछ इस तरह की आकृतियाँ बन जाती हैं, समुद्र अंदर तक घुस जाता है, ठीक है। और यहाँ पे आपको ऊंचे ऊंचे पहाड़ भी मिलेंगे। तो यह है norway जिसकी कैपिटल यहाँ पे ओस्लो है, ये स्वीडन है जिसकी कैपिटल स्टॉकहोम है, ठीक है जी। ये baltic sagar है, baltic sagar से सबसे ज़्यादा लंबी सीमा बनाने वाला स्वीडन ही देश है। यहाँ पे आपको एक finlnad मिलेगा और इधर मिलेगी रशिया। रशिया में यहाँ पे एक पेनिनसुला है जिसे हम बोलते हैं kola peninsula, और kola peninsula के पास में यहाँ पे मिलेगा आपको व्हाइट सागर, ठीक है। ये आपको मिलेगा कौन सा, baltic sagar, मैंने आपको बता ही दिया, इधर हमें जाने की जरूरत नहीं है, ये हमने ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पे आपको मिलेगा jutlan peninsula में एक देश denmark, ठीक है जी। denmark की टेरिटरी यहाँ पे एक है foero island, ये denmark की टेरिटरी है कहाँ, अटलांटिक ओशियन में foero island. और denmark की टेरिटरी है यहाँ पे ग्रीनलैंड, जो कि उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का हिस्सा है। Greenland is a territory of denmark. ऐसे यहाँ पे norway की आपको एक टेरिटरी मिलेगी नॉर्थ पोल के पास, जिसका नाम क्या है, swell Svalbard group of island. Svalbard group of island is a territory of norway. ऐसे ही आपको एक अलांड अलांड आइलैंड मिलेगा जो कि finlnad का हिस्सा है, अलांड आइलैंड, ठीक है। तो इन सारे देशों के अंतर्गत हम बातचीत आज हम करेंगे। यहाँ पे हमारा आइसलैंड है, आइसलैंड जिसकी कैपिटल क्या है, रियाविक, रियाविक, रिजविक नहीं है, रियाविक है। ये आइसलैंड है, इसकी कैपिटल रियाविक है, ठीक है। और ये बिल्कुल sixty six and half degree जो हमारा आर्कटिक सर्कल है वो यहाँ से होकर गुजरता है। कौन कौन से देशों से होकर गुजरता है इस पर हम एक वीडियो बना चुके हैं, आर्कटिक सर्कल पर पड़ने वाले देश। यहाँ पे आपको ग्रीनलैंड और आइसलैंड के बीच में मिलेगी आपको denmark स्ट्रेट, denmark स्ट्रेट। यहाँ पे मिलेगी आपको डेनिश स्ट्रेट, डेनिश स्ट्रेट, ठीक है। यहाँ पे मिलेगी आपको डेनिश स्ट्रेट जो बाल्टिक सी को नॉर्थ सी से जोड़ देगी, ठीक है। तो इन्हीं देशों के अंतर्गत, इन्हीं देशों के आसपास हमारा आज का वीडियो चलेगा, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज और नॉर्डिक कंट्रीज। यहाँ पे आपको इसके ऊपर वाला जो सी है ये नॉर्वेन सी है, ये नॉर्थ सी है, ये पूरे का पूरा हमारा अटलांटिक सी है, ठीक है। यहाँ पे gulf of Bothnia, gulf of Finland, gulf of Riga, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने जैसे आपको बताया कि ये वाला हिस्सा जो है ये एक पेनिनसुला है, ये एक पेनिनसुला है जो तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है। तो इस पेनिनसुला में जब भी आपको बोला जाए स्कैंडिनेवियन पेनिनसुला तो आपके दिमाग में दो देश आएंगे, तीन नहीं आएंगे। finlnad नहीं आएगा, denmark भी नहीं आएगा। स्कैंडिनेवियन पेनिनसुला मतलब दो ही देश, norway और स्वीडन, जो दोनों मिलकर देते हैं नोबेल पुरस्कार, norway और स्वीडन। जो शांति का नोबेल पुरस्कार है वो norway देता है, और बाकी जितने नोबेल पुरस्कार बच गए शांति के नोबेल पुरस्कार को छोड़ के वो सारे का सारा स्वीडन देता है। ये बात आपको पता होनी चाहिए। जो अल्फ्रेड नोबेल है, इनके नाम पे नोबेल पुरस्कार दिया जाता है, उनका जन्म स्वीडन में हुआ था, ठीक है। तो स्कैंडिनेवियन पेनिनसुला पे दो ही देश हैं, norway और स्वीडन। अभी मैं स्कैंडिनेवियन पेनिनसुला की बात कर रहा हूँ। norway कैपिटल ओस्लो, जो कि कहाँ है, यह है ओस्लो, बाल्टिक सी के किनारे पर। और स्वीडन की कैपिटल स्टॉकहोम, वो भी बाल्टिक सी से हमारा किनारा साझा करती है। उसके बाद jutlan peninsula हम डिस्कस कर चुके हैं, यह है jutlan peninsula. jutlan peninsula पे दो देश आपको मिलेंगे, denmark प्लस ये Germany, denmark plus Germany. Denmark जिसकी कैपिटल है कोपेनहेगन, कोपेनहेगन, और जर्मनी जिसकी कैपिटल है बर्लिन। और जैसा कि मैंने आपको बताया foero island और ग्रीनलैंड जो है ये denmark की ही टेरिटरी है। foero island, Greenland और Faroe Island are the territory of Denmark.
तो SCANDINAVIAN country कौन सी है? तो जो स्कैंडिनेवियन पेनिनसुला पे प्लस denmark उसके साथ आप जोड़ दीजिए, मतलब कि स्कैंडिनेवियन पेनिनसुला प्लस हमारा jutlan peninsula पे जो बना हुआ है denmark, इन तीन कंट्री को एक साथ हम जोड़ के बोलते हैं स्कैंडिनेवियन कंट्रीज। देखिए ये तीन हमारी स्कैंडिनेवियन कंट्रीज हैं, एक, दो और तीन। तो ये कंट्री है हमारी स्कैंडिनेवियन कंट्रीज, ये तीन ही है, इसमें आइसलैंड नहीं आएगा, इसमें फिनलैंड भी नहीं आएगा, ग्रीनलैंड अपने आप आ जाएगा, foero island अपने आप आ जाएगा। क्यों? क्योंकि वो तो denmark का हिस्सा है, ठीक है। स्वालबार्ड आइलैंड जो कि ऊपर है वो भी आ जाएगा क्योंकि वो norway का हिस्सा है। तो जब भी टर्म आएगा स्कैंडिनेवियन कंट्रीज तो तीन देश आपके दिमाग में आने चाहिए, Norway, Sweden, Denmark. Scandinavian countries मतलब norway, Sweden, denmark. आजकल एक और शब्द चल रहा है फिनोस्कैंडेनिया, फिनो स्कैंडिया, फिनोस्कैंडिया एक टर्म चल रहा है। तो जब हम फिनोस्कैंडिया की बात करेंगे तो यहाँ से denmark हट जाएगा, denmark हट जाएगा और उसमें finlnad जुड़ जाएगा। जब हम फिनोस्कैंडिने फिनोस्कैंडिया की बात करेंगे तो denmark हट जाएगा, finlnad जुड़ जाएगा। ये हो गया फिनोस्कैंडिया, फिनोस्कैंडिया। और प्लस इसमें कुछ हिस्सा रशिया का भी आ जाएगा, जो हमारा ये कोला आइलैंड है। ये जो हमारा आइलैंड बोल रहा हूँ कोला पेनिनसुला है, यहाँ पे कोला पेनिनसुला है, नीचे आपको व्हाइट सागर, व्हाइट सी मिलेगा, ऊपर आपको आर्कटिक सी मिलेगा। इन दोनों के बीच में यहाँ पे पेनिनसुला जो रशिया का हिस्सा है उसका नाम है कोला पेनिनसुला। तो जो कोला पेनिनसुला प्लस फिन, ये हमारा Finland plus Norway plus Sweden, ये हो गया हमारा फिनोस्कैंडिया। क्या हो गया ये हमारा फिनोस्कैंडिया। दोनों में कंफ्यूज नहीं करना आपको। SCANDINAVIAN country बोला जा रहा है तो तीन आ रहे हैं आपके, SCANDINAVIAN country बोला जा रहा है तो तीन आ रहे हैं आपके, norway, Sweden और denmark. ये है हमारा स्कैंडिनेवियन कंट्रीज। हम पेंसिल से भी बना लेते हैं। ये है हमारा स्कैंडिनेवियन कंट्रीज, ठीक है, यह है हमारा स्कैंडिनेवियन कंट्रीज। आपको बोलो जा बोला जा रहा है फिनोस्कैंडिनिया, फिनोस्कैंडिया। फिनोस्कैंडिया में हमारे चार देश आ जा रहे हैं, रशिया कुछ हिस्सा प्लस finlnad और denmark हट जा रहा है। देखिए जब हम फिनोस्कैंडिया बोलेंगे तो ये वाला हिस्सा आ जाएगा, इसमें denmark नहीं आएगा, प्लस ये इधर से जो पेनिनसुला आया ये ये हमारा कोला पेनिनसुला। तो ये फिनो, फिनो मतलब finlnad, फिनो जुड़ गया, denmark हट गया, फिनोस्कैंडिया, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं तो फिर nordic country क्या है? नॉर्डिक क्या है? नॉर्डिक है, नॉर्डिक क्या है? नॉर्दर्न कंट्रीज। नॉर्दर्न मतलब जो उत्तर में स्थित है, यूरोप के उत्तर में, उन्हें लोकल लैंग्वेज में नॉर्डिक या नॉर्दर्न कंट्रीज कहा जाता है। नॉर्दर्न मतलब जो नॉर्थ में स्थित है। तो कौन कौन से देश हैं यहाँ पे? पांच हो जाते हैं, finlnad, Sweden, denmark, ये तो स्कैंडिनेविया में ही थे, प्लस इनमें जुड़ स्वीडन, norway, denmark, ये तीनों तो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज ही हैं, स्वीडन, norway, denmark. इनके साथ finlnad और आई आइसलैंड लिखा है, ये आइलैंड गलत लिख दिया है, ये आइसलैंड है, ठीक है। इनके साथ अगर हम इन तीन के साथ दो और जोड़ देते हैं, finlnad और आई, आइस, आइसलैंड, तो ये पांचों कंट्री मिलकर बन जाती है हमारी नॉर्डिक कंट्रीज। उत्तरी उत्तरी दिशा में स्थित देश यूरोप के, तो इन्हें nordic country कहते हैं। किन किन को? finlnad map में देखेंगे अभी, स्वीडन, norway, denmark और आइसलैंड, ठीक है। तो जो ये हमारा जब हम finlnad बोलेंगे तो finlnad के साथ उसका एक अलांड आइलैंड है, मैं मैप में दिखाऊंगा आपको अभी। देखिए ये finlnad है, ये finlnad है और यहाँ पे किसका आइलैंड है जिसका नाम है अलैंड आइलैंड। तो finlnad के साथ ये अलैंड आइलैंड ऑटोमेटिकली जाएगा, ये ऑटोनोमस आइलैंड है, finlnad का हिस्सा है लेकिन। तो जब हम finlnad बोलेंगे तो ये इसके साथ आ गया नॉर्डिक कंट्रीज में स्वीडन, norway, अब जब हम norway बोलेंगे तो स्वाल, जो हमारा स्वालबार्ड आइलैंड मैंने आपको दिखाया था ऊपर की तरफ, यहाँ पे स्वालबार्ड आइलैंड था, वो norway के साथ आ जाएगा स्वालबार्ड आइलैंड। यहाँ पे हमारा स्वालबार्ड आइलैंड होता है, स्वालबार्ड ऊपर होता है बिल्कुल नॉर्थ पोल के पास, तो norway के साथ आ जाएगा स्वालबार्ड आइलैंड। उसके बाद जब हम बोलेंगे ग्रीनलैंड, ग्रीनलैंड इसके अंदर नहीं आएगा, कुछ लोग ग्रीनलैंड को अलग देश मानते हैं, लेकिन जब हम बोलेंगे denmark तो denmark के साथ foero island plus Greenland automatically जाते हैं, प्लस आइसलैंड तो है ही। तो denmark जैसे हमने बोला तो denmark के साथ दो देश अपने आप आ जाएंगे, देश नहीं है उसका हिस्सा ही है। denmark के साथ अपने आप आ जाएगा foero island, और उसके ऊपर हमारा यहाँ पे क्या है, ग्रीनलैंड प्लस आइसलैंड जो हमारा पांचवा देश हो गया। इन सबके आप मैप देखिए, इन सबके मैप आपको लगभग लगभग एक से दिखाई दे रहे हैं। तो ये जो सारे के सारे नॉर्डिक कंट्रीज हैं ये कल्चरली प्लस हिस्टोरिकली एक दूसरे से जुड़े रहे हैं, ठीक है। विंकीज होते थे पहले, विंकीज यहाँ पे सारे क्षेत्र में विंकीज ही शासन किया करते थे। और जो denmark का फ्लैग है उस फ्लैग को, denmark के फ्लैग को तो दुनिया का सबसे पुराना कॉन्स्टिट्यूशनल फ्लैग माना जाता है। और सारे के सारे फ्लैग आपको एक से दिख रहे हैं, बहुत कंफ्यूज करते हैं सारे फ्लैग, ध्यान से देख लीजिएगा। बस पट्टी पे रंग का फर्क है, बाकी एक हमारे सबके सब में स्क्वायर एक स्ट्रिप बनी हुई है। तो ये देश जो है कल्चरली प्लस ज्योग्राफिकली एक दूसरे से हिस्टोरिकली जुड़े हुए हैं। यहाँ पे विंकीज अपना राज्य चलाया करते थे पहले, और ये सारे के पांचों के पांचों देश मिलकर बन जाते हैं नॉर्डिक कंट्रीज़। अभी भी देखिए आपको अगर कंफ्यूजन है तो हम फिर से रिवीजन करेंगे। ये वाले जो तीन हैं, ये जो सर्किल वाले तीन हैं, स्वीडन, norway, denmark, ये हमारे स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ हैं। स्वीडन, norway और denmark ये हमारे स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ हैं। यहाँ से denmark को हटाइए, finlnad को जोड़ लीजिए, तो ये फिनोस्कैंडिया हैं, ये फिनोस्कैंडिया बन गए। और अगर हम इनके इन इसमें स्वीडन, norway और denmark में दो और जोड़ दें, एक तो finlnad को ले आएँ प्लस आइसलैंड को भी ले आएँ, finlnad प्लस आइसलैंड को भी ले आएँ, तो ये हमारा बन जाता है नॉर्डिक कंट्रीज़। और इनकी जो टेरिटरी है, जो टेरिटरी है ऑटोनोमस टेरिटरी, वो इसमें अपने आप आ जाएंगी। जैसे finlnad की आलैंड आइलैंड है, norway की हमारा स्वालबार्ड आइलैंड है और denmark की हमारी ग्रीनलैंड प्लस foero island है। अब इन सारे के सारे देशों ने मिलकर एक काउंसिलिंग चला रखी है, जिसे हम बोलते हैं नॉर्डिक काउंसिलिंग। ये जो आपको यहाँ पे दिख रहा है ये नॉर्डिक काउंसिलिंग का सिंबल है, ठीक है, ये नॉर्डिक काउंसिलिंग का सिंबल है। तो नॉर्डिक काउंसिलिंग क्या है कि क्योंकि यहाँ के सारे के सारे देशों में पार्लियामेंट है, तो अपनी पार्लियामेंट से कुछ रिप्रेजेंटेटिव ये भेज देते हैं, और ये इंटर पार्लियामेंट्री नॉर्डिक कोऑपरेशन है, ठीक है। 1952 में शुरू करी गई थी। इसके टोटल 87 रिप्रेजेंटेटिव इसके अंदर हैं। वो 87 रिप्रेजेंटेटिव कहाँ से आए हैं? इन सारे के सारे जो हमारे ये देश थे नॉर्डिक कंट्रीज़, उन नॉर्डिक कंट्रीज़ के जो पार्लियामेंट है उन पार्लियामेंट से ही में से ही 87 रिप्रेजेंटेटिव चुने जाते हैं नॉर्डिक कंट्रीज़, प्लस उनके जो हमारी जितने भी उनके आइलैंड मैंने आपको बताया था, जो उनकी ऑटोनोमस आइलैंड है उनके प्लस नॉर्डिक कंट्रीज़ के कुल मिला के 87 रिप्रेजेंटेटिव हैं इस काउंसिलिंग के अंदर, इस काउंसिल के अंदर। इसको बोलते हैं Nordic council. Nordic council is a inter parliamentary Nordic cooperation. इन्होंने अपना ग्रुप बना लिया है और ये ग्रुप के तहत ही कोई भी डिसीजन लेना होता है तो इस ग्रुप में डिस्कशन जरूर किया जाता है, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हम याद कर लेते हैं। यहाँ पे norway और स्वीडन जो है वो यूरोपियन यूनियन का पार्ट नहीं है। देखिए मैप यहाँ पे हमारे पास, हम चलते हैं। norway और स्वीडन। norway और स्वीडन ये दोनों ही देश यूरोपियन यूनियन का पार्ट नहीं है। जो मैं अब आपको बता रहा हूँ यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है। norway और स्वीडन जो है ये यूरोपियन यूनियन का पार्ट नहीं है। ये है norway, ये है स्वीडन, दोनों ही यूरोपियन यूनियन का पार्ट नहीं है। norway और स्वीडन दोनों यूरोपियन यूनियन का पार्ट नहीं है, ठीक है। Norway and Sweden not part of European Union. Norway, Iceland and Denmark are the part of NATO. अब देखिए ये जो norway है, denmark plus Ireland, Iceland, Norway, Denmark और आइसलैंड, ये तीनों के तीनों देश ही नोटो, नाटो का हिस्सा है, नाटो का हिस्सा है। अब देखिए यहाँ पे नाटो का हिस्सा है, लेकिन ये जो हमारा, हमारा finlnad है ना तो ये यूरोपियन यूनियन में ही है और ना ही ये नाटो में है, ठीक है। कौन सा देश? finlnad है। finlnad यूरोपियन यूनियन में है, नाटो में नहीं है। नाटो में अभी क्यों नहीं है? क्योंकि रशिया का दबाव इस पर है कि तुम नाटो में शामिल नहीं होगे, ठीक है। तो अभी हमने देखा कि हमारा जो norway और जो स्वीडन है दोनों यूरोपियन यूनियन का हिस्सा नहीं है, बाकी सारे यूरोपियन यूनियन का हिस्सा है जितने भी हमारे nordic country हैं, दो नहीं है यूरोपियन यूनियन में। कौन सा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन जो आपको बता रहा हूँ मैं। norway और स्वीडन मतलब scandinavian peninsula पे जो दोनों देश हैं वो यूरोपियन यूनियन का हिस्सा नहीं है। उसके अलावा मैंने आपको बताया कि denmark, Iceland और norway, ये तीनों के तीनों जो देश हैं नाटो का हिस्सा हैं, नाटो का हिस्सा हैं। कौन कौन से देश हैं? norway, Iceland और denmark, ठीक है। norway, Iceland और denmark जो हैं ये नाटो का हिस्सा हैं। ये दोनों ही जो क्वेश्चन है, इन दोनों क्वेश्चन में से कुछ ना कुछ एग्जाम में पूछा जा सकता है। norway और स्वीडन यूरोपियन यूनियन का हिस्सा नहीं है। norway, Iceland, देखिए यहाँ पे भी ये आइसलैंड होगा, ये मैं स्पेलिंग दो तीन जगह मिस्टेक कर चुका हूँ, ये आइसलैंड है, आइलैंड नहीं है, आइसलैंड है। norway, Iceland और denmark जो है वो नाटो का हिस्सा है, नाटो का हिस्सा है। Nordic countries provide free and quality education. Nordic countries का एक स्पेशल फीचर ये है कि यहाँ पे सारी की सारी एजुकेशन फ्री है, क्वालिटी एजुकेशन मिलती है। आप पढ़ना चाहते हैं, आप ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, पीएचडी करना चाहते हैं तो आपको पैसे की कोई टेंशन नहीं, गवर्नमेंट आपको पढ़ाएगी, लेकिन ऐसे नहीं पढ़ाएगी। जो टैक्स है वो चालीस से पचास प्रतिशत के बीच में होता है टैक्स, ठीक है। फ्री हेल्थ केयर प्रोवाइड करी जाती है, अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट करा प्रोवाइड किया जाता है अपने सिटीजन को। अगर किसी की जॉब चली जाती है तो दूसरी जॉब उनके लिए हमेशा तैयार मिलेगी, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे पर्सन और जो उनके सीनियर सिटीजन है उनको पेंशन प्लस एकोमोडेशन का सिस्टम भी ये कंट्री ही देते हैं। कौन से? नॉर्डिक कंट्रीज मैंने आपको जो बताया, स्पेशली norway, Sweden और finlnad। यहाँ पे ये सब सारी चीज़ें जब हो जाएंगी तो यहाँ पे ऑलरेडी ऑटोमेटिकली जब इतनी फैसिलिटी गवर्नमेंट देगी तो ऑटोमेटिकली इनका जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, ह्यूमन डेवलप इंडेक्स है वो ऊपर चला जाएगा और वर्ल्ड हैप्पीनेस रैंकिंग में भी ये कंट्री आएंगी। तो मैं आपको एक टास्क देता हूँ, आप देखिए दो हज़ार इक्कीस की लिस्ट निकालिए, टॉप टेन ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स वाली कंट्री और टॉप टेन वर्ल्ड हैप्पीनेस रैंकिंग वाली कंट्री निकालिए दो हज़ार इक्कीस में। उसमें से ये जो नॉर्डिक कंट्रीज हैं सारी के सारी इसमें आपको टॉप टेन के अंदर ही मिल जाएंगी। ऐसा होने के पीछे क्या कारण है कि यहाँ पे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स इतना अच्छा है, वर्ल्ड हैप्पीनेस रैंकिंग इतनी अच्छी है, उसके पीछे मैंने आपको कारण बताया कि फ्री और क्वालिटी एजुकेशन दी जाती है यहाँ पे, हेल्थ केयर सिस्टम फ्री है, unemployment benefit to the citizens and pension plus accommodation to the senior citizen. इतनी सारी फैसिलिटी गवर्नमेंट देती है, उसके बदले में 30 से 40% टैक्स लेती है। लेकिन आप टैक्स गवर्नमेंट ले भी रही है तो सब सारी खुशियाँ दे रही है, तो आदमी जो है यहाँ परेशान नहीं है, दुखी नहीं है, खुश हैं। इसलिए वर्ल्ड हैप्पीनेस रैंकिंग में nordiccountry सबसे ऊपर आते हैं, एच डी आई में भी nordiccountry सबसे ऊपर आते हैं। अभी नॉर्डिक कंट्रीज़ के बारे में हम एक एक करके जानेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे denmark के बारे में। देखिए denmark है कहाँ पे, denmark को मैप में ढूंढते हैं हम। ये नीचे वाला जो देश आपको दिख रहा है ये वाला, ये denmark है, ये है denmark, ठीक है। jutlan peninsula पे जो denmark है, इसकी कैपिटल है कोपेनहेगन, ठीक है। denmark, ये denmark का फ्लैग है, जैसे मैंने आपको दिखा चुका हूँ कि सारे फ्लैग लगभग एक से हैं। ये denmark का फ्लैग है जो कि दुनिया में सबसे पुराना कॉन्स्टिट्यूशनल फ्लैग माना जाता है, ठीक है। ये यूरोपियन यूनियन और नाटो दोनों का ही हिस्सा है denmark, यूरोपियन यूनियन का भी हिस्सा है, नाटो का भी हिस्सा है। ये एक जो है कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है, रिपब्लिक नहीं है। इसकी कैपिटल है कोपेनहेगन, कोपेनहेगन जो कि बाल्टिक सी के किनारे पर स्थित है, jutlan peninsula में ये देश स्थित है। और जो हमारे नॉर्डिक कंट्रीज है उसमें सबसे दक्षिणतम यानी साउथर्न मोस्ट देश है ये, ठीक है। एटलस में देखिए आप denmark को, most southern in the Nordic countries, Nordic countries में सबसे साउथर्न मोस्ट देश है ये, मोस्ट साउथर्न नहीं साउथर्न मोस्ट होगा। jutlan peninsula पे है ये, प्लस जर्मनी। कैपिटल है इसकी कोपेनहेगन, कोपेनहेगन जहाँ से एक ब्रिज बना के उसको अब स्वीडन से जोड़ दिया गया है, ठीक है, उसको अब स्वीडन से जोड़ दिया गया है ब्रिज बना के। कौन सी स्टेट के ऊपर ये ब्रिज बनाया गया आप मुझे कमेंट करके बताइए। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है ये, यानी यहाँ पे कोई राजा या रानी शासन करता होगा, लेकिन वो केवल शासन ही करता होगा, उसके पास अधिकार नहीं होंगे। कौन सा राजा या रानी शासन करता है वो आप गूगल से देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट नहीं है। ये कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की का मतलब है कि यहाँ पे किसी राजा की सत्ता रहती है लेकिन उसके पास कोई अधिकार नहीं होते, अधिकार पार्लियामेंट के पास ही होते हैं, ठीक है। Member of the European Union plus NATO important, दोनों का ही ये हिस्सा है। और ये जो फ्लैग आपको दिख रहा है ये दुनिया का सबसे पूरा कॉन्स्टिट्यूशनल फ्लैग है। उसके बाद finlnad, finlnad को क्या कहा जाता है, हजारों झीलों का देश कहा जाता है finlnad। यहाँ पे बहुत सारी लेक हैं, बहुत सारी रिवर है। ऐसा माना जाता है कि इस पूरे देश की 10% हिस्से पे लेक और रिवर ही पाई जाती हैं, तो इसको हजारों झीलों का देश कहा जाता है। इसकी जो टेरिटरी आपको मिलेगी, आप एटलस में देखिए तो finlnad की टेरिटरी आपको मिलेगी किसके पास, रशिया से जुड़ी हुई मिलेगी, प्लस हमारी norway और स्वीडन से जुड़ी हुई मिलेगी finlnad की टेरिटरी, ठीक है। इसकी कैपिटल क्या है, इसकी कैपिटल है हेलसिंकी, हेलसिंकी कैपिटल है इसकी। और ये यूरोपियन यूनियन का मेंबर है और नाटो का मेंबर नहीं है। नाटो का मेंबर ना होने के पीछे कारण क्या है कि इसकी बाउंड्री जो है रशिया से टच होती है और रशिया का प्रेशर रहता है कि आप नाटो का हिस्सा नहीं बनेंगे, ठीक है। तो जो finlnad, ये finlnad का फ्लैग है, ठीक है। ये लैंड ऑफ थाउजेंड लेक इसको बोला जाता है। इसकी कैपिटल हेलसिंकी है, हेलसिंकी जो कि बाल्टिक सी के किनारे पर स्थित है। एक हेलसिंकी कन-, कन्वेंशन भी है, वो हम पढ़ेंगे जब हम बाल्टिक सी को डिटेल से पढ़ेंगे। ये यूरोपियन यूनियन का मेंबर है और नाटो का मेंबर नहीं है। मैप में देखिए finlnad, उसके बाद मैप में देखिए आइसलैंड कहाँ पे है। तो जो आइसलैंड है ये आइसलैंड का मैप है, ये है आइसलैंड का मैप है। सारे मैप बिल्कुल एक दूसरे से मिलते हुए, कलर का डिफरेंस है। तो आइसलैंड की पॉपुलेशन बहुत ही कम है, लगभग 3,20,000।
और ये नाटो का मेंबर है जैसा मैं आपको बता चुका हूँ, और यूरोपियन यूनियन का मेंबर नहीं है। जो आइसलैंड है वो नाटो का मेंबर है, यूरोपियन यूनियन का मेंबर नहीं है। लेकिन यूरोपियन इकोनॉमिक <clears throat> जो हमारी ये है यूरोपियन इकोनॉमिक एरिया, एक हमारा संगठन है, उसमें ये भाग लेता है, ठीक है। यूरोपियन इकोनॉमिक कोऑपरेशन में ईईए के अंतर्गत ये भाग लेता है, कौन सा? आइसलैंड, ठीक है। तो ये अभी यूरोपियन यूनियन का हिस्सा नहीं है, तो इसकी करेंसी क्या है? इसकी करेंसी है आइसलैंडिक क्राउन। जितने भी देश मैंने आपको पढ़ाए हैं अभी नॉर्डिक कंट्रीज, जिनकी करेंसी क्या है? क्राउन जरूर लगा मिलेगा आपको। तो इसकी करेंसी क्या है? आइसलैंडिक क्राउन। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा आइसलैंडिक क्राउन। और इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसकी जो कैपिटल है रियाविक, रियाविक, रिजाविक नहीं बोलते, रियाविक है। इसकी कैपिटल रियाविक जो है वो दुनिया की सबसे नॉर्दर्न मोस्ट कैपिटल है। चलिए एक बार फिर हम इनके देशों के पास में चलते हैं, मैप ढूंढ लेते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये है आइसलैंड, जो आइसलैंड की कैपिटल है रियाविक। ये रियाविक आइसलैंड की कैपिटल है। ये पूरी दुनिया में सबसे नॉर्दर्न मोस्ट कैपिटल है। इसके उत्तर में कोई कैपिटल स्थित नहीं है। इसके नीचे जो कैपिटल आपको मिलेंगे, देखिए sixty six and half degree के आसपास ही आपको दिख रही है। इसके नीचे जो कैपिटल है सिक्सटी डिग्री की लाइन है, उसके आसपास पड़ती है हमारी ओस्लो, स्टॉकहोम और हेलसिंकी। ये हेलसिंकी है, ठीक है। फिनलैंड की कैपिटल हेलसिंकी, जैसे मैं आपको बता रहा था, फिनलैंड की कैपिटल हेलसिंकी। ये ये हजारों झीलों का देश, हजारों झीलों का देश फिनलैंड को कहा जाता है, ठीक है। फिनलैंड को कहा जाता है हजारों झीलों का देश, जो कि यूरोपियन यूनियन का हिस्सा है, नाटो का हिस्सा नहीं है। मैं हमने अभी देखा, और इसकी सीमा किस से लगती है, क्वेश्चन एग्जाम में आता है। तो फिनलैंड इधर हमारा kola peninsula में रशिया से मिलता है, norway से मिलता है और स्वीडन से मिलता है, ठीक है। तो ये तीनों कैपिटल हैं, ओस्लो, स्टॉकहोम और हेलसिंकी, ये इसके नीचे हैं। तो दुनिया के सबसे और इसकी इसकी तो कैपिटल ही नहीं है क्योंकि ये denmark का हिस्सा है। और तो दुनिया की सबसे उत्तरी कैपिटल अगर आपसे पूछी जाए तो वो आइसलैंड की कैपिटल हमारी रियाविक, ठीक है। denmark हमने देख लिया है, रियाविक आइसलैंड की कैपिटल दुनिया की सबसे उत्तरी कैपिटल है रियाविक, याद रखिएगा रियाविक। हम कहाँ पे थे? हम यहाँ पे थे। तो देखिए इसकी पॉपुलेशन मैंने आपको बताई, बहुत कम पॉपुलेशन है आइसलैंड की। नाटो का हिस्सा है, यूरोपियन यूनियन का हिस्सा नहीं है। करेंसी है इसकी आइसलैंडिक क्राउन और इसकी जो कैपिटल है वो दुनिया की रियाविक सबसे उत्तरी कैपिटल है। उसके बाद हमारा norway, norway जिसका तट कटा फटा है, ठीक है। और नोबेल का जो हमारा नोबेल प्राइज़ मिलता है उसमें से नोबेल पीस प्राइज़ norway ही देता है। norway जो स्कैंडिनेवियन पेनिनसुला है उस पर दो देश है, norway और स्वीडन। मैप में देखिए तो norway जो है हमारा वो हमारा पीस प्राइज देता है। नोबेल पीस प्राइज norway के द्वारा ही दिया जाता है, ठीक है। इस, इस देश के पास, इस देश में norway में बहुत सारे माउंटेन है और ऑयल रिजर्व बहुत सारे हैं। norway के पास बहुत सारे ऑयल रिजर्व हैं। इसकी कैपिटल ओस्लो है, कैपिटल है ओस्लो जो बाल्टिक सी से मिलती है। और इसकी ये भी एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है, मैंने आपको बता दिया है कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की क्या होता है, रिपब्लिक नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनल मुबारक मोनार्की है। ये यूरोपियन यूनियन का मेंबर नहीं है, नाटो का मेंबर है। norway भी यूरोपियन यूनियन का मेंबर नहीं है और नाटो का मेंबर है, लेकिन ये ईईए के तहत स्पेशल इकोनॉमिक कोऑपरेशन में भाग लेता है यूरोप के, लेकिन यूरोपियन यूनियन का मेंबर ये नहीं है norway. ये norway का फ्लैग है।
उसके बाद हमने देखा स्वीडन, अगला नॉर्डिक कंट्री स्वीडन। तो स्वीडन में जितने हमने बताया कि अल्फ्रेड नोबेल जो थे, जिनके नाम पे नोबेल पुरस्कार दिया जाता है, वो स्वीडन के ही रहने वाले थे। तो पीस प्राइज़ को अगर हम छोड़ दें, नोबेल का जो नोबेल प्राइज़ दिया जाता है पीस के क्षेत्र में, उसको छोड़ दें, तो उसके अलावा जितने भी नोबेल प्राइज़ दिए जाते हैं वो सारे के सारे स्वीडन देश ही देता है। आप कमेंट करके बताइए नोबेल प्राइज़ किस किस क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है। मोस्ट पॉपुलेटेड नॉर्डिक कंट्री है ये। नॉर्डिक कंट्री जितने जितने भी मैंने आपको बताया पांच देश, उन पांच देशों में सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड जो है, सबसे ज़्यादा लोग इसी देश में रहते हैं स्वीडन के अंदर। इसकी कैपिटल स्टॉकहोम है, स्टॉकहोम जो कि बाल्टिक सी के किनारे पर स्थित है। ये भी एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है, ठीक है। ये स्वीडन यूरोपियन यूनियन का मेंबर है, नाटो का मेंबर नहीं है। स्वीडन जो है यूरोपियन यूनियन का मेंबर है और नाटो का मेंबर नहीं है। आर्कटिक काउंसिल क्या है, तो देखिए यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। ये हमारा है आर्कटिक सर्कल, ये आर्कटिक सर्कल आपको दिख रहा होगा। आर्कटिक सर्कल पे जितने सारे देश पड़ते हैं उसमें से मैक्सिमम देश तो यही हैं जो हमने नॉर्डिक वाले पढ़े। तो देख लेते हैं, देखिए यहाँ से चलें तो फिनलैंड पड़ेगा, स्वीडन पड़ेगा, norway पड़ेगा, ये आर्कटिक सर्कल में आएंगे। उसके बाद हमारा आइसलैंड पड़ जाएगा। आइसलैंड कुछ बुक्स में दिया जाता है कि आइसलैंड इस पे आता है, कहीं पे लिखा आता है आइसलैंड नहीं आता है, जस्ट टच करके निकलती है आर्कटिक सर्कल। तो आइसलैंड आएगा, प्लस ये ग्रीनलैंड आएगा। तो जब ग्रीनलैंड आएगा तो ग्रीनलैंड अपने आप में एक अलग देश नहीं है, वो किसका हिस्सा है, वो denmark का हिस्सा है। तो denmark अपने आप आप ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद कनाडा, और कनाडा के बाद ये अलास्का वाला यूएस। तो इतने सारे देश आएंगे हमारे किसके ऊपर, आर्कटिक सर्कल के ऊपर। तो आर्कटिक सर्कल के ऊपर आने वाले देशों ने अपनी एक काउंसिल बना ली है जो कि सितंबर 1989 में बनाई गई थी। क्यों बनाई गई थी? To protect the Arctic environment. Arctic environment को बचाने के लिए एक आर्कटिक काउंसिल बनाई गई जिसका प्रस्ताव फिनलैंड ने दिया था सितंबर 1989 में। इसमें आठ आर्कटिक कंट्री हैं। कौन कौन के आठ देश हैं वो जो मैंने अभी आपको दिखाए, Canada, Denmark, Finland, Iceland, Norway, Russia, Sweden और यूएसए। ये वो आठ देश हैं जो आर्कटिक सर्कल पर पड़ते हैं। आर्कटिक सर्कल पर पड़ने वाले देश, इसके ऊपर हम एक ऑलरेडी वीडियो डिटेल से बना चुके हैं, आप देख सकते हैं प्ले लिस्ट में जाके। इंडिया और चाइना इसके ऑब्जर्वर हैं, ये भी आपसे पूछा सकता है। आर्कटिक काउंसिल के ऑब्जर्वर इंडिया चाइना दोनों हैं, जिन्हें 2013 में ऑब्जर्वर बनाया गया था। आठ आर्कटिक कंट्रीज़ की एक काउंसिल है। आर्कटिक सर्कल क्या होता है? Sixty six and half degree north को आर्कटिक सर्कल कहते हैं। अगर आपको नहीं पता है तो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड वाली वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है, ये क्यों बनाया गया था? टू प्रोटेक्ट आर्कटिक एनवायरनमेंट को बनाने के बचाने के लिए बनाया गया था। फिनलैंड के द्वारा इनिशिएटिव लिया गया और एक ओटवा ओटावा डिक्लेरेशन किया गया। ओटावा जो कि कनाडा में है, ओटावा डिक्लेरेशन हुआ 19 सितंबर 1996 को साइन हुआ ओटावा डिक्लेरेशन, और उसके तहत उन्होंने सबके सभी के सभी आठों के आठों देशों ने साइन किया। किसके तहत, किसमें? ओटावा डिक्लेरेशन। ओटावा कहाँ है? कनाडा में। ओटावा डिक्लेरेशन कहाँ हुआ? 19 सितंबर 96 कनाडा में हुआ, और ये माना गया कि हम आर्कटिक एनवायरनमेंट को बचाने के लिए मिलजुल कर काम करेंगे। ये याद रखिएगा, ओटावा डिक्लेरेशन किससे संबंधित है? आर्कटिक काउंसिल से संबंधित है ओटावा डिक्लेरेशन। ये कहीं पूछा जा सकता है, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया आर्कटिक देश कौन कौन से हैं। ये आर्कटिक सर्कल है, इस पर पड़ने वाले देश आर्कटिक देश कहलाते हैं। denmark क्यों है? क्योंकि ये ग्रीनलैंड से होकर आर्कटिक सर्कल गुजरता है और ग्रीनलैंड denmark का इसलिए हिस्सा है, इसलिए यहाँ पे denmark भी आ जाएगा।
तो ये वीडियो इसी के साथ खत्म होती है। I hope आपके समझ में आ गया होगा स्कैंडिनेवियन नॉर्डिक कंट्रीज़ क्या है, फिनो स्कैंडिनेविया क्या है और बाल्टिक कंट्रीज़ हम किनको कहते हैं, ये हम पिछली वीडियो में डिस्कशन कर चुके थे। और मिलते हैं आने वाली ऐसी ही किसी एक वीडियो में, तब तक खूब अपना ख्याल रखें, मुस्कुराते रहें, गाते रहें। जय हिंद, जय।